20 साल की जर्नी है मेरी ऐसे जब 20 साल पहले मैं खड़ा हुआ था ऐसे किसी ओफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि क्या है किसी डिरेक्टर के असिस्टन ने पूछा तक क्या है मैंने क्या एक्टर है बुले दिखने से तो लगते नहीं हो एक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्ट्रिय में हमेशा ये चलन था कि एक्टर हीरो जो होता वो छे फुटका होता और गोरा होता है और लंबा चोड़ा बल्ले शल्ले होता है मनला हम तो बस ऐसे ही चले गए थे ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज का के मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनने चाहता हूँ तो उन्हों ने भी मुझे दिमोरलाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपनी क्योंकि पांच फूट का छोटा पतला दूबला सा आदमी काला कलूटा मुझे खुद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जित थी एक जित थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्व यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब कर रहे हैं वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने एक्टिंग की पढ़ाई की वहां पे और अपनी एक क्राफ्ट के बारे में समझा के अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूं उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूं उसमें क्राफ्ट उसका एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी होता है ऐसे हवा में नहीं के जैसा पहले होता था आरे यार तो तो बहुत किसी चीज को बारी किसे जानना उसके लिए ट्रेनिंग की एक्सपर्ट की एक्सपीरियंस की जरूरत होती है तो मैंने ट्रेनिंग ली नेशनल स्कूल उफ ड्रामा से और 2000 में मैं पहुंच गया मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ओफिस में जाते थे I think उससे पहले चलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गये जैसे मैंने बताया क्या ओफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर हैं काम दोगे क्या तो बहले पहले हुलिया तो देख अपना तू तो ये हर बार सु थी क्योंकि उससे पहले कभी कोई आपने देखा नियोगा को इतना बड़ा कोई इतनी सी प्रेसेनेलिटी का पाँचफोट शेंज का अदमी पतला दूबला सा मर्यल सा कि कब ये इस तरह की लुग एक्टर भी बन सकते हैं हेरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं हैं ऐ इस चीज का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद number ज़रूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को target नहीं किया टार्गेट नहीं दिया मैंने कि अगर दो साल ट्राय करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा फिल्ड अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का passion होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चालो ना तो पूरी दुनिया जुख जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के आगे जुकना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुकती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे sacrifice भी करने पड़ते हैं क्योंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे-छोटे target बनाएंगे तो छोटे में निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको target बड़ा दो तो उसके लिए हमेशा अपने आपको uncomfort zone में डालो कि जो possible जो impossible है उसको possible करने की शिदत, passion आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे experiment हुए है ये सिर्फ इसी बिना पर हुए है पागलपन के जरिये ही हुए हैं इसारे experiment एक, मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप experiment करते हैं तो failure भी होते हैं कोई एक experiment करने के लिए कोई एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है, बहुत बार failure हुए हम लोग, लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से success नहीं मिल सकती, for example Edison ने जब बल्ब का विश्कार किया, तो सो बार experiment किये, अपनी जिंदिगी में, सो बार experiment करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे formula पर ये था, बल्ब बनाने का, तो at least उसको ये, उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला, कि सो जो तरीके हैं, सो तरीकों से बल्ब नहीं बनता, ये भी पता चला, उन failures में उसको, जब हम लोग Mumbai आए तो हमें, मालूम था हमारे पास personality नहीं है, हमारे पास back नहीं है, ये हमारे father, दादा, पढदादा तो film industry में हैं नहीं हमीं है, तो हमें क्या करना चाहिए, इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे, आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे, उनका experience सुनते थे, उनको observe करते थे, तो I think मेरे पास 15 साल तक, 10 साल, 10-12 साल तक कोई काम नहीं था, जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकंड के रोल करके घर में आके बढ़ जाता है, तो पूरे साल खाली बढ़ते रहते थे हम लोग, लेकिन एक चीज थी, कि लोगों के बीच में रहते थे, लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हो आमें के तरह-थरह के लोग हैं, लेकिन हमारी इंडिस्टिय में सिर्फ एकी तरह की एक्टिंग होती है, हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में, लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे यां, तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ, मुझसे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो ये तो सबसे अच्छा सूत रहे हैं, ये तो इससे तो मैं बहुत कुछ कर जाऊंगा तो जब ये सुत पता चला मुझे कि अब मैं ये जो हजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा, उनी में से वो एक इंसान होगा उसी में वो ठाकरे, बाड़ा साब ठाकरे होंगे, उसी में मंटो होगा, उसी में गणेश गायतुंडे होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साब होंगे, तो इस तरह के ये कब हुआ, जब मैंने लोगों को अब्जर्व करना शुरू किया, लोगों के बीच में रहे मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी, जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था, अब fortunate अपने आपको समझने लगा था, कि thank God, कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौका मिला तो कभी भी I think मुझे लगता है कि कभी भी, जब आप struggle कर रहो होता है वो एक मौका होता आपके पास, वो एक chance होता है आपके पास, कि कैसे उस, उसमें आप अपना observation, experience, जब आपको काम मिलेगा वो उसमें लगाएंगे आप, तो मेरी लाइफ बहुत ही, आज जब मैं सोचता हूँ कि यार यह तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो पंदरा, दस, बारा साल मेंने बिना काम के गुजारे, जो लोगों के बीच में रहा था, हमें आज वो काम आ रहा है मेरे, जहां ज़रा सो कोई character मिलता है तो आदमी इस पस गई यह बंदा है, मैंने देखे हैं इस तरह के लोग, I think यही हमारी सबसे बड़ी जीत है, as an actor Of course, struggle में बहुत सारी चीज़े sacrifice करनी पड़ती है, क्योंकि खुझली आपको हुई है, आप ही को मिटानी पड़ेगी आप जो आप है, वो आपने बनना चाहा था, और अगर disappointment आ रहे हैं, तो आप तो complain भी नहीं कर सकते क्योंकि आप ही ने चाहा था यह बनना तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था, 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मेरे बहुत जादे वो भी हुआ, क्यार छोड़के चले जाते हैं, कुछ काम मिलनी रहा है, क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं, I don't know, मिल पाएगा या ने मिल पाएगा फिर यह होता था कि नहीं, मेरी मदर जो है न, एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा, तक मोबाल भाई नहीं आये थे, पेजर आये थे, तो पेजर यहां पर लगा के चलते थे हम लोग जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है न, थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है, डिप्रेशन में है, क्योंकि काम नहीं मिल रहा है, तो मेरी मदर मुझे एक लेटर लिखती थी, उसको लिखती थी, कि लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी, कि बारा साल में कचरे के दिन भी बदलते हैं, तू तो इंसान है, तो तेरा दिन भी बदलेगा, तो उन सब चीजों को देखके, कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती है, जो लाइन आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वही चीज़ आपको मोटिवेट करती हैं, आगे बढ़ाने के लिए, और जब खराब वक्त होता आपको, वो लाइन, वो पोईम्स, वो वो सारी चीज़ा आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक मुझफरनगर के छोटा सा गाउं था, बढ़ाना, जब हमने शुरुवात की थी, महाँ पर जब मैं था, महाँ पर लाइट भी नहीं थी, एक गंटे के लिए रात में कभी आ गई, या एक महने के बाद हलका सा मुँ दिखा के चलिए इस तरह की, लाइट इस तरह होती थी, वो ही लैंब में पढ़ना, स्टार्ट किया, लैंब, तो छोटे से गाउं से आने के बावजूद, फिर दिल्ली हमारे, दिल्ली मतलब छोटा सा उससे बड़ा शेहर भी हमें ऐसा लगता था, पतनी क्या है, मैं डर लगता था, मैं ज इस शहर के साथ, शायद हम connect नहीं कर पाएंगे बिल्कुल भी, तो इस तरह की, डर थे, लेकिन ऐसी जगा पे, ऐसी जगा पे आ गये थे, कि अब जाना भी मुश्किल था, तो मतलब, वापस नहीं जा सकते थे, वापस इसली नहीं जा सकते थे, कि बहुत सारे डर थे, आपस आगे, चलो लग जाओ, ठीके, गाउं में असली नहीं जाता था अपने, कि जो पहले ही बोलते थे, वो लोग के शकल तो देख ले, फिर हार के उनके सामने चला गया, तो क्या बोलेंगे, वो तो वहीं बोलेंगे, कि हमने तो पहले मना गया थे, कि मज जाओ, क्या करना, जीना, मुंबई में ही होगा, रेबा, सक्सिस की, सक्सिस अगर तीस साल बाद भी मिलेगी, उसके लिए भी मतलब तयार रहना चाहिए, सक्सिस की कोई डेट नहीं होती, कोई तारिक नहीं होती, कोई टार्गेट नहीं होता कि इतने ही दुनों में मिल जाएगी, इनसान का काम होता है I think मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो और पैशन के साथ जिस भी आप काम में हो जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें पैशन के साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है क्योंकि पैशन से क्या होता है? जिस भी आप फिल्ड में होते हो, उसकी डिटेलिंग्स मिलनी शुरू होती है जिसे जब आप समंदर में देखते हैं, समंदर की जब गोता मारतें नीचे जाते हैं तो आपको दीरे दीरे बहुत कुछ दिखाये दिना शुरूरू ऐसी आपका भी फिल्ड है कोई भी हर फिल्ड ऐसा ही होता है, उसमें असीम संभावना होती है इतनी possibilities होती है कि I think दुनिया का हर काम में सिर्फ अगर एक दरजी है पेंट सीता है एक हजार तरीकी के पेंट सीसकता है अगर वो चाहे तो अगर उसने नहीं चाहा तो जो ट्रेंड चला रहा है वो इसीता जाएगा ठीकर अगर उसने चाह लिया कि मैं ऐसा कुछ करता हूँ तो एक हजार तरीकी के पेंट तो सी में एक हजार तरीकी किसी देगा वो पेंट ऐसे हर फील्ड में पॉस्पिलिटीस बहुत होती है और एक पर्फेक्शन होता है फर ग्सांपल जैसे हम लोग हम लोग उने ट्रेनिंग इसलिए लिए कि पर्फेक्शन आ जाया अपने काम में जैसे एक मैंने एक्जांपल सुना था कि ये छोड़ी छोड़ी चीजे जो मैं बता रहा हूँ ये चुकि मैंने बच्पन में सुनी थी उन पे दिवा उनी को अपनी लाइफ बनाके आगे बढ़ा तो आज यहां पे हूँ इसलिए वो छोड़ी छोड़ी चीजे बहुत कामाती है उनको सुनना बहुत जरूरी होता है इंसान के लिए बताते हैं कि एक बहुत बड़े पता निये सच है जूट है मुझे इतना साथ नहीं मालूम बट कोई बहुत बड़े इंसान हुए लेकिन वो पहले मौची थे जूता सीते थे लेकिन जूता जहां से सीते थे ना वहां से कभी फटता नहीं था बले दूसरी जगा से फट जाए लेकिन वहां से नहीं फटता था क्योंकि उसका पैशन था जूता सीना काम भले ही वो है लेकिन उस काम में भी उनका उनका पैशन है तो इसी वज़े से उतने पॉपुलर होते चले गए क्यार जूता फटके लेकिन शिलवाना वहीं जाके है क्योंकि आगर उनका सी दिया वहां पर जिंदेगी पर वहां से जूता नहीं फटेगा तो छोटी छोटी चीजों में यह जो परफेक्शन पैशन यह सारी चीजों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे ले जाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीजों का होना वाके बहुत जरूरी होता है फिर experience आपका आपकी knowledge जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी I'm sorry to say बट मेरा खुद का मानना है कि मैं लग पर बिलिप नहीं करता हूँ मेरे सामने आज तक मेरी मेरे सामने लगीली कोई चीज नहीं हुई कि मैं luckily यहां तक कहुँच गया आज जो आप प्रोमो देख रहे थे जो क्लिपिंग्स देख रहे थे मेरी मैं luckily नहीं पहुँच आँ यहां पर मैंने उसके लिए मैनत की है मैंने उसके लिए knowledge इकठी की है मैंने उसके लिए training लिए है अगर लग पर डिपेंड करता ना मैं तो अपने एक रूम में रहता देखते हैं यार लग जब होगा तो हो जाएगा ऐसे थोड़े नहों होता है थाक रहे बाड़ासाब ठाकरे के जब मैंने रूल किया तो वह लकी ली नहीं हो गया उसके लिए एक मेहिना में पहले हार्मोनियम पर बेठा में कि बाड़ासाब कहां से बोलते हैं उनका सुर क्या है उनका texture क्या है उनकी voice का उनकी walk कैसे है, वो चलते कैसे है उनका weight किस चीज़ पर ज़्यादे depend करता है हर आदमी का जो weight होता है किसी का thighs पर होता है, किसी का food पर होता है किसी का butt पर होता weight किसी का कमर पर होता है हर आदमी का weight shift करने का एक अलग तरीका होता है तो मैं हम लोग इतनी डिटेल में जाते थे कि बाड़ा साब किन चीजों पर वेट कर रख के चलते हैं ऐसे चलते हैं कोई या तो ऐसे चलते हैं या ऐसे चलते हैं इस तरह की बहुत सारी डिटेल होती हैं जब आप जाते हैं तो बहुत सारी चीज़े पता चलते हैं मेरे सामने इतने चैलेंज थे जब मैं बाड़ा साब का रोल कर रहा था तो वो मिमिकरी भी नहीं होनी चाहिए कॉपी भी नहों जिसे अमुमन अकसर होता है जब हमारे यहां बायोग्राफिक की जाती है तो हम कॉपी कर देते हैं उसकी कॉपी करना मतलब ट्रेनिंग के फाइदे बता रहा हूँ आपको जब मैं ट्रेनिंग ले रहा था यह हमें तभी समझ में आ गया था और प्रिपरेशन के वक्त बाला साब की प्रिपरेशन के टाइम पर कि मैंने कि इसकी मिमिकरी नहीं होनी चाहिए ना कॉपी होनी चाहिए और लगने भी चाहिए कि बाला साब ठाकरे है क्यूंकि चैलेंज यह था कि हजारों लाखों वीडियोज हैं बाला साब ठाकरे के हर आत्मी ने देखे हुए हैं सब ने देखे हैं कि बाला साब कैसे बोलते हैं कैसे हाथ को ऐसे ले जाते हैं एक बार यह हुआ था कि हम, मैं जब इसकी शूटिंग कर रहा था, थाकरे मुवी की शूटिंग कर रहा था मैं तो, उद्धव साब थाकरे जो है वहां पर आगाई थे, वैनिटी में बैठे थे मेरे सामने तो मैं, मेरा हाथ ऐसे था, तो बुले अपने हाथ यह ऐसे क्यों र और सिगार ऐसे पिया जाता है, कुछ ऐसे, और इसलिए उनका हाथ हमेशा नॉर्मली भी रहता था तो ऐसे रहता था, और यहीं से जब स्पीच देते तर यहीं से यह जाता था, जो उनका सिगनेचर वो जेस्चर था, तो वो शॉप्ड होग है कि इतनी डिटेलिंग, इतन यह सारा किसलिए हो रहा है, पैशन की वज़स हो रहा है, एक पैशन है, उसके बाद आपके आपके एक्सपीरियंस है, आपकी नॉलिज है, आपके ट्रेनिग है, उससे यह सारी चीज़े निकलती है, लाइक मन्टो, यह जितने भी कारेक्टर हुए, वो सब हवा में नहीं ह हो गए, उनके लिए बाकाइदा, वो छुटी-छुटी महनत की, छुटी-छुटी डिटेल इकठी की गई, स्कोर बनाया उसका, उन डिटेल्स का, तब जाके वो कारेक्टर जो आप देखते हैं, वो एक अलग इंसान, एक अलग इंसान दिखता है वो, मैंने कभी भी इसम्म या इन सब चीजों बे बिलीव नहीं किया, जब आज मुझे बोलते हैं, कि तुम तो स्टार हो मैं सच, आज भी मुझे यकिन नहीं होता है, मैं स्टार हो मुझे लगता है कि मैं अक्टर ही हूँ और मैं आज भी ढूढने की कोशिश कर रहा हूं, नहीं डीटेल्स की इस्टार्स का क्या होता है कि जब इस्टार होता एक जैसा होता है और 30-40 साल तक एक जैसा करता चला जाता है वो मुझे वो नहीं बनना अगर मैं यह करूँ तो शायद दूसरी दिन ही बोर हो जाऊंगा मैं मुझे हर रोज नए करेक्टर ढूंडने है लोगों के बीच में रहना है क्योंकि बीच में रहने से बहुत सारी चीज़े मिलती है मैंने एक रोल किया था लंच बॉक्स में पता न कितने लोगों ने देखी वो फिल मुझे नहीं मालूम उसका कोइंसिटेंट ऐसा हुआ कि मेरा जो दोस्ता जो मेरे रूम पार्टनर स्टेगल के टाइम पर मेरे साथ रहता था तो मैंने उसी को सेम उसी की डिटेल मार दी उसमें फिल्म में जब पिक्चर रिलीज हुई त अब वो भी अक्टर था उसके बाद जब वो फिल्म इंडिस्टी में किसी के पास काम मांगने जाता था तो लोग उसको बोलते थे यार यह ऐसा मत कर यह नवाज ने कर दिया कुछ दूसरा कर तो बोलता हम तो औरिजनल में यह से हैं उन्होंने हमारा कॉपी किया है लग कहने के मतलब यह है कि लोगों के क्या होता है स्टार्स हमेशे शीशों के घरों में रहना शुरू कर देते हैं उनको बैंडरा में उनको मतलब किसी ऐसी जगा पर रहते हुए यह नहीं मालूम के दूसरी जगा क्या है अगर आप चाहते हैं रोज हर फिल्म में एक नई प्रिस्नालिटी क्रियेट करें तो लोगों के बीच में रहना पड़ेगा आपको भले थूड़ी परिशानिया होती हैं बट रहना पड़ेगा उनके बीच में मेरा तो ऐसा मानना है नवाज आप बहुत छोटे से शेहर से हैं बिस्ट्रिक मुझाफर नगर यहां पर बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं जो बहुत सारी सिटीस से हैं जब की आपके शहर या जिस शहर से मैं हूं जहां पर एजुकेशन भी नहीं मिलती है जहां पर खाना पीना जैसे आपने बुला बिजली कोई भरोसा नहीं होता कब आएगी जाना तो नॉर्मल है तो बहां पर उस छोटी से शहर में रहके एक परिवार में जहां पर कभी किसी ने आक्टिंग के बारे में दूर दूर तक नहीं सोचा था और आप आट भाई बहन हैं सबके साथ रहके परिवार में परिवार का चीज करने के जहाँ एक अलग से एक फॉट आया था अलग से कि मैं आक्टिंग करूंगा और वो भी काफी दिन बाद जब आपने जौब भी कर लिए उसके बाद तो जब फॉट आया तो परिवार ने आपको सपोर्ट किया और अग मैं आपके दिमाग में असरों क्या विग है सफ्मेरे दिमाग में ये तो नहीं आयो था कि मुझे एक्टर बनना है बट इतना जरूर्ब tamam कि कुछ तो नया करना है क्या करूंगा मुझे नी आईडिया था कि जो सब लोग करते हैं जो वो नहीं कुछ अलग करना है मुझे, लेकिन मुझे यह नहीं मालूम था कि मुझे एक्टिंग करनी है, और इसलिए मुझे लगता है, आज जब मैं सोचता हूँ, कि अगर मैं किसी भी फिल्ड में होता है, तो मैं एक्सपरिमेंटल ज़रूर होता है, क्योंकि मुझे आदत थ अच्छा लगता है वो, क्योंकि क्या है ना कि चलन जो चलन चल रहा है, I think उसको उसको बहुत आसान है उस चलन के साथ चलना, उसके अगेंस चलना उसकी लिए सालों लग जाते हैं, बीच बीच में आपको ये भी ये भी लगता है कि यार शायद पॉसिबल नहीं है, लेकि प्रूफ बीचे कि लेकि लूब कि खी लिटेंस चलन जो चलन के साथ चलन पाहँ में खॉस टूबग लगता है.